हेलो एवरीवन दिस इस उमार आवत एंड वेलकम तो मैं चैनल फूद्सलाइफ आग मैं आप सभी के लिए एक यूसफुल किचिन गैजेट का रिवीव और अन्बॉक्सिंग वीडियो लेकर आई हूँ उमीद करती हूँ कि आपको यह पसंद आएगा और अगर पसंद आए वीडियो तो प्लीज लाइक और शेर जरूर कीजेगा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजेगा चलिए स्टार्ट करते हैं इस ब्यूटिफल किचिन गैजेट का रिव तो मेरे पास यहाँ पर लोरा वेर का रिवॉल्विंग प्लास्टिक स्पाइस रेक है तो चलिए इसके अन्बॉक्सिंग करते हैं यहाँ पर यह इसका प्राइस दियावा है कुछ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड बट यह इतने का नहीं है यह काफी सस्ता पड़ा है मुझ और एमेजॉन पर इसका रेट इस ताइम 5.99 है तो यह देखें इसके पैकिंग इस तरीके से है कुछ तो चलिए जल्दी से इसे ओपन कर लेते हैं और फिर देखते हैं कैसा है यह तो यह इसके कंटेनर से देखें यह इसकी 120 ml कैपिसिटी है और प्लास्टिक इसका काफी अ और इसका यह ब्लाक कैप 3 होल के साथ प्रवाइट किया गया है इक्दम प्रोफेशनल लोग है और यह तोटली एर्टाइट कंटेनर से प्लास्टिक सिफटर के साथ इसे प्रवाइट किया गया है तो यह काफी पसंद आया इससे आपका किचन कैविनेट काफी ज़्यादा beautiful देखेगा और ये कम space गेरता है और इसको इसके साथ put करना बहुत आसान है ये देखे इस तरिके से इसमें इंसर्ट के और ये hold हो गया तो ये एक revolving stand है और revolve करके आप इसमें से मसाले पहचान सकते हैं और easily ले सकते हैं ये देखें ये काफे मजबूती से इसमें locked है और ये सबसे बड़ी बात की ये unbreakable है ये plastic काफे अच्छी है इसे गिरने से ये तूटेगा नहीं और ये revolving ये देखें ये इतनी खुबसूरती से ये काम करता है तो मैंने ये मसाले इसमें फिल कर दिये हैं और देखते हैं ये कैसे काम करता है तो इसमें से आप कोई भी powdery form मसाले या फिर ग्रेनी form मसाले भी रख सकते हैं स्टोर कर सकते हैं और इसमें एक बड़ा होल और त्री स्मॉल होल्स दिये गए हैं आपको अगर कम कॉंटिटी में गिराना है या ज्यादा कॉंटिटी में तो आपके पास options हैं तो ये इस तरीके से आप ये प्लास्टिक शिफ्टर के साथ ये दिया गया है कि ये प्लास्टिक काफी अच्छा है ये मेरा पर्सनल एक्सपिरियंस है और ये काफी अच्छा है मतलब स्पेस भी कम घेरता है और पकड़ने में भी 120 में 20 ml कैपिसिटी है इसकी और इजली आप इसे होल्ड कर सकते हैं कैरी कर सकते हैं और ये ग्रेनी कुछ ग्रेनी मसाले आप जैसे की तड़के के मसाले जीरा एंड मस्टर्ड सीट्स आप इसमें रख सकते हैं ये देखें इसली ये रोटेट होता है और आप इसमेंसे मसाले निकाल सकते हैं, गिरा सकते हैं, तो मैं इसमेंसे यह mustard आपको निकाल के दिखाऊंगी, किस तरीके से यह काम करता है, यह देखें, यह तनी flow में गिर रहा है, यह ग्रेणी मसाला, अगर आपको कम flow चाहिए, तो आप three holes वाला भी open करके, इसमें से मसाले निकाल सकते हैं, तो यहां पे आप कोई भी मसाला इसमें रख सकते हो और वो क्लियर दिख रहा है आपको क्या चाहिए, आप इसमें से ले सकते हैं, पहचान सकते हैं, इवन मैंने हापर केसे सेट्स भी रखे हैं, जिससे इसकी फ्रेग्नेंस बिल्कुल भी न तो यह इसली इसमें से आप निकाल सकते हैं इस पड़े होल से यह इस पाइस जार इस तरीके से डिजाइन किये गए है कि इन मसालों में बाहरी इन्वाइमेंट का कोई भी फर्ट ने पड़ेगा ही प्रोटेक्ट करेंगे और एकदम फ्रेश रहेंगे आपके मसाले तो मेरे ह इस आप से यह एकदम पर्फेक्ट है ब्यूटिफुल है और अगर आप यह किसी को गिफ्ट करना चाहते हैं तो इस इस बेस्ट ऑप्शन इन शार्ट 16 पीसे स्पाइस जार्स 120 ml कैपिसिटी ओरिजिन मेड इन इंडिया ब्यूटिफुली डिजाइंड चार सार डिस्वाश इसका सेकेंड हाफ वीडियो मैंने इसको यूज करने के बाद बनाया है तो यह मेरे हिसाब से बेस्ट है आप इसे ले सकते हैं तो इन 16 पीसे जार्स को खरीद कर आप अपने किचिन पैंट्री को और भी ज्यादा ब्यूटिफुल बना सकते हैं जिससे कम स्पेस गिरेगा और किसी को गिफ्ट भी कर सकते हैं इसका ओनलाइन पर्चेजिंग लिंक डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में है तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं और एजली खरीच सकते हैं तो गैस अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो तो लाइक और शेयर कीजिएगा अपने एक्सपिजि मेरे साथ शेयर कीजिएगा थेंक्यू बबा एंटेक क्यार